पूरात पीपरिया परखंड का भिनुखों का दोरा किये बार रात को ले करके, तो व्हेंसे भेकन दिखा, देखीए प्ली बहले धारातर पर कुछ नहीं है, चुके ना कोई भी गाउं तुपरिया पंचयत के कोई भी गाउं में ना का वेवस्ता नहीं है उसके बाद बोजन का वेवस्ता नहीं है जानवर के लिए कोई वेवस्ता नहीं है उसके बाद सबसे बड़ी बाद है कि मेडिकल टीम को होना चाहिए कब किसको क्या होगा इसके लिए तो कोई माई बाप नहीं है जानवार कभी डाक्टर होना चाहिए उसके लिए चारा कभी बेवस्तान है अज सब का घर इस तरह से घर के अंदर पानी चल गया है कि वो भोजन भी नहीं बना सकता है इसलिए भगवान भरोसे है और जो हम देखे उसमें पेपर कानुसार ये लोग ठीक ठाक हैं लेकिन धरातल पर ये लोग बिलकुल थेल हैं वो बेवस्ता है इसलिए हम डियम साहिव से भी बात किया है तो आप धरातल पर जाएए धरातल पर जो सही है वो कीजिए हर टोला में जो परभावीत है हर टोला में नाव का तुरत विवस्ता कीजिए ताकि किसी को कुछ भी हो तो तुरत उसको रहात मिल सके अब देखे प्राइबेट नाव से आता है तो अरहाई सो रुपया लगता है उसको अब डाउन में अब गरीब आदमे को अभी भोजन ने मिल रहा रहा है सो रुपया कहां से देगा तो यह सब परसासन का लपर रहा है जिसके कारण की हम परसासन से हम संतुष नहीं है चुके जो ब्यवस्ता होना चाहिए मुकल्म उससरा का ब्यवस्ता ही नहीं है तो क्या परसासन पाने का घटने का तो नहीं इंतिजार कर रहा है कारण की देखे जिन हो गिया है जो पुराने लोग हैं उनको चाहिए कि नियम साहिव को बताना कि अगर बार आप मा जाता है तो हमको क्या करना है तो मिचितर उसे नियम साहिव इस पर पहल करते हैं जो अबयस्ता अभी है अबयस्ता ने रहता है जो नाव एगरिमेंट किये हैं जो नाव एगरिमेंट किये हैं जो पेपर में नाव को दिखा रहे हैं बिल्कुल एक भी नाव चाहिए वो अपथुआ हो चाहिए कनहरपूर हो चाहिए आपका डिव पिपरिया हो बसवनी हो करारी पिपरिया हो पिपरिया द्यारा हो और कहने का मतलब है कि पूरे छेत्र में जो परभावी छेत्र है वहां को बेवस्था नहीं है जीला परफेसन का यह भी देखने को मिलडा है कि जहां तक अभी तक कहाजे की फरक है सुगम जहां तक की बाण से आया जा सकता है वही तक पदा देकारी पहुंच रहा है लेकिन जो कहाजे की चारो तरफ से पौनी से घिर चुका है उस जगह तो परफेसन कहीं से देखे जहां कि आज आप पोगे देखे चुक्कि कहें के डियम साहिम नहीं है अगर उनको को बताएगा तबने की परभावित कहां कहां है वहाँ उनको ले जाता था निची तरुप से जाते हैं एक्टिव हैं जिला पदा कर यह इसी बात नहीं लेकिन इनको सही दिशा और सही मार्ग नहीं बताने के चलते यह जो है गेपिंग हुआ है दिन फे पानी है और सरकार के द्वारा कोई राहत सामगरी यहां पहुचा है या अभी तक यह लोग बाट जो रहा हैं उमीद में है कि कोई पहुचेगा की चाची क्या दिन फे पानी है जा चार रोज में कोल ढंके राहत सरकार के और फे कुछ नहीं कुछो ने है मुणही तक भी दल्मोटक ने ही ज़िए मुख्याजी ए Sherlock है जीवान मुख्याजी आर को आएं बाट कोई ने कोई एपा वह बर ने अक पा बहुटरने और रहें नो अवाल कुछ ने नहीं, नहीं कोई बवश्या पानी है तो देखें कि किस परकार का रही है महिला है और यहां पे एक और है क्या कोई बेबस्था यहां में सरकार के जोड़ा है किस परकार का उंबीत किस परकार कर रहे हैं बड़े-बड़े दावे लेकिन धरातल पर क्या है ना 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 कॉम्निटी कीचन यहां तक कि कहें कि मूढ़ी और दालमोट और सुखा चूरा का भी विवस्था इन बाढ़ में जलमगन हुए गाउं का लोग बाट जो हो रहे हैं अभी तक सिर्फ कागजी खाना पूर्ती लेकिन धरातल पर कुछ नहीं है यह सच्चाई जो गाउं बाढ़ में दूबे हुए हैं और यह जो दस क्या हम आपको दिखा रहे हैं यह है फूर्ज गल्हा बिधान सभा के पिपर्या परखंड के पिपर्या ही कि एक कौन सब्सक्राव है यह बसावना टोला पिपर्या और इस मुद्य पे भी बात करेंगे मान ये बिधायक पर्लाद यादव जी से कि सरकार के और से तो बहुत सारी बाते कही जा रही है लेकिन और देखें कि किस परकार से प्लाद यादव बिधायक जी चड़ रहे हैं नाव पर और यहां से फिर कुछ करेंगे दूसरे गाउं के लिए ये हाल है और गाउं गाउं जाकर के आज कर रहे हैं और सचाई से हो रहे हैं रूबरू कि सरकार कि क्या है वेवस्था उस वेवस्था को लेकर के तो इसी के साथ लेते हैं आपसे बिधा और आगे दूसरे गाउं का भी दिखाएंगे हाल और वहां की धरातल की सरकार के द्वारा राहत समगरी क्या है वेवस्था उसकी सचाई को बनड़ है सोजन स्रमाचार के साथ नमस् झालाँ झालाँ